नमस्कार and welcome to esmartereveryday channel. जैसा कि दोस्तों मैंने आपको पिछले वीडियो में यहाँ पर मैंने आपको जानकारी दिया था, परमाणु अनुसंधान केंद्र में 4374 जो है डायरेक्ट रिक्वायरमेंट और ट्रेनिंग स्कीम के तहत यहाँ पर वैकेंसी जारी किया गया है। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा जो यहाँ पर जो डायरेक्ट स्कीम और ट्रेनिंग स्कीम में जो स्टिपेंडरी ट्रेनिंग में कैटेगरी वन, कैटेगरी टू और कैटेगरी टू में जो वैकेंसी निकाली गई है दोस्तों आईटीआई की, उसमें दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ फीटर, टर्नर, मशीनिस्ट का पिछले साल का मैं कटअप बताऊंगा जो वैकेंसी आई थी विथ प्रूफ के साथ, और साथ में सारी चीज़ों को देखने के बाद इस बार कितना कट ऑफ जा सकता है जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, तो चलिए फ्रेंड्स बिना किसी देरी के हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। उससे पहले हमेशा की तरह अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस करके रखना चाहिए, क्योंकि आपको इस चैनल पर दोस्तों hundred percent authentic and genuine के लिए गवर्नमेंट भर्ती के बारे में ही जानकारी दी जाती है। और इसका पीडीएफ वगैरह प्राप्त करने के लिए वीडियो को ही डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, उसको ज्वाइन कर सकते हैं और आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो जैसा कि दोस्तों आपको जानकारी है कि फॉर्म जो है आज है दोस्तों तेईस अप्रैल, यानी कि चौबीस अप्रैल को दोस्तों यहाँ पर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया जो है चालू हो जाएगा। उससे पहले आपको बाकी सारी जानकारी यहाँ पर इस भर्ती जुड़ी आपको होनी चाहिए। पिछले साल का कटअप वगैरह, एग्जाम यहाँ पर कौन कौन सा, यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, यहाँ पर जो है प्री होगा, यहाँ पर एडवांस टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट होगा, क्या होगा, उसका सिलेबस क्या रहेगा, पूरी पूरी इंफॉर्मेशन आपको जानने के बाद ही आपको फॉर्म फिलअप करना चाहिए। ठीक है, और यहाँ पर फॉर्म भरने की लास्ट डेट दोस्तों बाईस मई दो हज़ार तेईस दोस्तों यहाँ पर रखा गया है। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों हम बात करेंगे कि इसमें वैकेंसी दोस्तों आप देख सकते हैं, इसमें दोस्तों आपको वैकेंसी देखने को मिलेगा। एक तो डायरेक्ट रिक्वायरमेंट है और दूसरी दोस्तों यहाँ पर ट्रेनिंग स्कीम स्टिपेंडरी ट्रेनिंग की वैकेंसी है, जिसमें कैटेगरी वन और कैटेगरी टू है। ठीक है, और इसमें दोस्तों हम बात करेंगे टोटल मतलब डायरेक्ट रिक्वायरमेंट और यहाँ पर इन दोनों पोस्टों को जो ट्रेनिंग स्कीम यहाँ पर जो है स्टिपेंडरी ट्रेनिंग को, तो टोटल जो पोस्ट है दोस्तों यहाँ चार हज़ार तीन सौ चौहत्तर जो है कुल पोस्ट इसमें जारी किया गया है। ठीक है, लेकिन हम जो बात कर रहे हैं यहाँ पर जो है ट्रेनिंग स्कीम के कैटेगरी सेकंड में पीटर टर्नर मशीनिस्ट का मैं दोस्तों यहाँ पर कटा वगैरह पिछले साल का कटा वगैरह मैं सारी जानकारी यहाँ पर दूंगा। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इसके अलावा अन्य किसी ट्रेड का आप कटा वगैरह देखना चाहते हैं तो आप मुझे ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके जरूर बताइएगा, उस पर दोस्तों मैं नेक्स्ट वीडियो जरूर बना दूंगा। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें दोस्तों। इसके अलावा दोस्तों बात करेंगे, अगर दोस्तों आप इसमें फॉर्म फिलअप कर रहे हैं ट्रेनिंग स्कीम में जिसमें कैटेगरी सेकंड में, तो आपका दोस्तों यहाँ पर जो है आपका तीन स्टेज यहाँ पर आपका होने वाला है सिलेक्शन प्रोसेस का। पहला स्टेज जो है यहाँ पर, यहाँ पर प्री, प्री यहाँ पर जो है प्रीलिमिनरी टेस्ट होगा, यानी कि प्री का टेस्ट, प्री एग्जाम यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद सेकंड स्टेज जो होगा फर्स्ट स्टेज फर्स्ट स्टेज जो है क्लियर कर लेंगे, सेकंड स्टेज एडवांस टेस्ट होगा और थर्ड जो स्टेज में आपका स्किल टेस्ट यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं जो प्री का जो एग्जाम है वो दोस्तों फर्स्ट स्टेज में, इसमें दोस्तों आपका 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें एक क्वेश्चन के चार ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, राइट। और एक घंटे का सिर्फ 60 मिनट का समय दोस्तों आपको यहाँ पर मिलेगा। 60 मिनट के समय में दोस्तों आपको 50 क्वेश्चन यहाँ पर करने होंगे। और एक क्वेश्चन दोस्तों यहाँ पर कितने मार्क्स का होगा, एक क्वेश्चन यहाँ पर जो है तीन मार्क्स का यहाँ पर रखा गया है, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ पर तीन मार्क्स का यहाँ पर होने वाला है, ठीक है। और यहाँ पर एक marks will be deducted from each incorrect answer, मतलब एक यहाँ पर गलत हो जाता है तो यहाँ पर सही में से आपका एक नंबर यहाँ पर काट लिया जाएगा, राइट। तो ये कॉन्सेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। और इसमें स्टेज वन में दोस्तों यहाँ पर जो है आपको पासिंग परसेंटेज यहाँ पर बता रखा है, मतलब कितना नंबर लाने पे आप सेकंड स्टेज में पहुंच जाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं अगर आप 40% लाते हैं, 40% से कम नहीं लाना है, 40% से ज़्यादा लाना है जनरल कैटेगरी को इस एग्जाम में, ठीक है, फर्स्ट प्री के एग्जाम में यानी कि स्टेज वन में। और इसमें दोस्तों अदर जो कैटेगरी है, मतलब जो रिजर्व कैटेगरी है, उनको तीस परसेंट से ज़्यादा लाना है, क्लियर, ठीक है। तो ये डाउट क्लियर हो जाना चाहिए फर्स्ट स्टेज के एग्जाम को लेके। अब आते हैं फर्स्ट जो स्टेज एग्जाम क्लियर कर लेते हैं वो पहुंचेंगे अब सेकंड स्टेज में। सेकंड स्टेज का नाम है दोस्तों एडवांस टेस्ट। एडवांस टेस्ट में भी दोस्तों यहाँ पर 50 मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसमें भी चार ऑप्शन मिलेगा, एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का होगा। और इसमें दोस्तों इसी के बेस पे देखिए पहला जो यहाँ पर जो प्री का जो एग्जाम है ये सिर्फ दोस्तों यहाँ पर क्वालिफाइंग इन नेचर आपका रहने वाला है, लेकिन ये जो जो सेकंड स्टेज में आप पहुंचेंगे एडवांस टेस्ट में, ये आपका मेरिट यहाँ पर बनाएगा। तो इसमें आपको बेस्ट से बेस्ट यहाँ पर अच्छा से ज़्यादा से ज़्यादा नंबर स्कोर करना है ताकि आपका मेरिट में नाम बना रहे, समझ रहे हो। यहाँ पर देख सकते हैं prepare after second stage based upon the second score obtain in stage two only, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं और इसमें भी दोस्तों बता रखा है थर्ड स्टेज में जाने के लिए जो आपका स्किल टेस्ट होगा इसमें भी अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको तीस परसेंट से ज़्यादा लाना होगा और अदर कैटेगरी रिजर्व कैटेगरी को बीस परसेंट से यहाँ पर जो है ज़्यादा लाना होगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपका होने वाला है। अगर आप स्टेज सेकंड भी कंप्लीट कर लेते हैं तब आपको बारी आएगी स्टेज थर्ड यहाँ पर देने की, जिसमें आपका स्किल टेस्ट यहाँ पर कंडक्ट कराया जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों यहाँ पर होने वाली है, लेकिन आपका जो मेरिट बनेगा आपका स्टेज टू यानी कि एडवांस टेस्ट के ही यहाँ पर आपका मेरिट वगैरह यहाँ पर बनने वाला है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपके मन में डाउट क्लियर हो जाना चाहिए। इसके अलावा दोस्तों अब हम चलते हैं जो पिछले ईयर का मैं आप वन बाय वन आपको कट ऑफ यहाँ पर दिखाने वाला हूँ, यानी कि स्टेज टू में कितने नंबर लेके आने पे बच्चे यहाँ पर क्वालिफाई हुए थे। इसके बाद दोस्तों जो स्टेज थर्ड है स्किल टेस्ट है उसमें कितने नंबर आपको यहाँ पर बच्चे लेकर आए थे, ताकि आपको जनरली एक आइडिया लग सके और एक टारगेट सेट करके चल सके कि आपका इतना नंबर आने पे इस बार दोस्तों सिलेक्शन जरूर हो जाएगा। इसलिए दोस्तों यहाँ पर जो है ये कट ऑफ आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होने वाला है। यहाँ पर दोस्तों आपको मैं दिखा रहा हूँ जो वैकेंसी निकल के आई थी यहाँ पर भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर यहाँ पर जो है न्यूक्लियर रिसाइकिल बोर्ड के द्वारा, और इसका यहाँ पर आप देख सकते हैं जो बच्चे यहाँ पर स्टेज टू रिटर्न एग्जामिनेशन में बैठे थे और यहाँ पर देख सकते हैं फीटर ट्रेड का मैं आपको दिखा रहा हूँ। और यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो है स्टाइपेंडरी ट्रेनिंग यहाँ पर क्लियर यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। और इसमें दोस्तों कितने नंबर जो यहाँ पर सिलेबस जो सिलेक्शन प्रोसेस का जो सिलेबस है बिल्कुल सेम है। अभी भी जो नोटिफिकेशन आई है वो पिछला भी जो नोटिफिकेशन था दोनों में सिलेक्शन प्रोसेस का क्राइटेरिया सेम था, ठीक है। तो यहाँ पर देखेंगे फीटर ट्रेड में, और फीटर ट्रेड में यहाँ पर देख सकते हैं यानी कि जो कैंडिडेट ओबीसी कैंडिडेट हैं और इन्होंने यहाँ पर 55 परसेंट लेकर आए हैं, मतलब ये क्वालिफाई कर गए हैं। और 16 नंबर जो आए हैं ओबीसी ये डिसक्वालीफाई कर गए हैं। तो यहाँ पर not qualify, not qualify 26 number वाले not qualify. इसके यहाँ पर जो है 74 क्वालिफाई, not qualify एक नंबर यहाँ पर आया ओबीसी कैंडिडेट। इसके अलावा हम बात करेंगे एससी कैंडिडेट का, देख सकते हैं दोस्तों 62 क्वालिफाइड। इसके अलावा ओबीसी कैंडिडेट 22 not qualified. इसके अलावा एससी कैंडिडेट 86 यहाँ पर नंबर लेकर आए हैं, मतलब कितने में से, डेढ़ सौ में से, ठीक है, डेढ़ सौ में से देख सकते हैं। और इसमें दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं 90 क्वालिफाइड और यहाँ पर देख सकते हैं not qualified 41, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं फीटर ट्रेड का ही यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसमें यहाँ पर देख सकते हैं स्किल टेस्ट यहाँ पर जो है स्टेपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी सेकंड, जिसमें ओबीसी देख सकते हैं 79 नंबर लेकर आए हैं। इसके अलावा ओबीसी 113 नंबर हाईएस्ट यहाँ पर गया हुआ है। इसके अलावा 106 यहाँ पर ओबीसी एससी का देख सकते हैं 86, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 107 भी गया है ओबीसी का, और यहाँ पर नीचे जाने पे और 104 पे ओबीसी गया है, 105 पे भी ओबीसी गया है, 107 पे भी ओबीसी यहाँ पर गया हुआ है, ठीक है। और यहाँ पर 115 पे भी यहाँ पर ओबीसी गया हुआ है। तो हाईएस्ट दोस्तों 115 यहाँ पर गया हुआ है स्किल टेस्ट। आप देख सकते हैं result of stage two written examination conducted पाँच छः दो हज़ार बाईस, यहाँ पर stipendiary training category second turner का यहाँ पर देख सकते हैं, जिसमें यहाँ पर देख सकते हैं साठ नंबर वाले क्वालिफाइड हो गए और नॉट क्वालिफाइड वाले दो, अड़तीस, इसी प्रकार से छब्बीस, तीस, उन्नीस, यहाँ पर जो है ये सभी नॉट क्वालिफाइड है। इसके अलावा यहाँ पर सारे लिस्ट यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा candidate qualified for skill test, यहाँ पर देख सकते हैं स्टिपेंडरी ट्रेनिंग कैटेगरी सेकंड यहाँ पर टर्नर, और जिसमें ओबीसी साठ नंबर है, जनरल का यहाँ पर सिक्सटी फोर है, और यहाँ पर देख सकते हैं ओबीसी का यहाँ पर एटी फोर यहाँ पर नंबर आया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका आपने देख लिया।
यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा मशीनिस्ट का, यहाँ पर देख सकते हैं मशीनिस्ट
पर देख सकते हैं निन्यानवे ओबीसी यहाँ पर क्वालिफाइड, इसके अलावा एससी फोर्टी एट यहाँ पर क्वालिफाइड। इसी के अलावा यहाँ पर देख सकते हैं जो है एससी यहाँ पर देख सकते हैं 122, 118, 118 क्वालिफाइड, नॉट क्वालिफाइड यहाँ पर 15, 88 यहाँ पर क्वालिफाइड, ठीक है। तो यहाँ पर बहुत बड़ी लिस्ट है, आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं और यहाँ पर भी देख भी सकते हैं, सौ पे भी यहाँ पर क्वालिफाइड है, नॉट क्वालिफाइड यहाँ पर देख सकते हैं टेन नंबर ओबीसी कैटेगरी। इसी प्रकार से यहाँ पर मैं आपको दिखाऊँ, यहाँ पर जो है ओबीसी कैटेगरी, जनरल कैटेगरी का यहाँ पर देख सकते हैं, जनरल कैटेगरी यहाँ पर जो है 69 क्वालिफाइड, not qualified दो नंबर। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं सबसे ऊपर ही candidate qualified for skill test stipendiary training category second, यहाँ पर मशीनिस्ट का देख सकते हैं, और जिसमें ओबीसी यहाँ पर देख सकते हैं निन्यानवे, ओबीसी यहाँ पर 114, इसके बाद ओबीसी 70 पे भी हुआ है। इसके अलावा यहाँ पर जो है एससी का देख सकते हैं 122 और यहाँ पर जो है ओबीसी का देख सकते हैं 59, और इससे कम की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं एससी कैटेगरी 88 है, और एसटी कैटेगरी का दोस्तों यहाँ पर देखेंगे 85, एसटी कैटेगरी यहाँ पर देख सकते हैं 85 यहाँ पर जो है स्किल टेस्ट जो कैंडिडेट ने यहाँ पर जो है क्वालिफाई किया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपने देख लिया। इन सभी चीज़ों को देखने के बाद जो मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ चार्ट तैयार किया है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, जो आप सभी को जरूर यहाँ पर देखना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिल जाएगा। मैं दोस्तों यहाँ पर तीनों का मैंने एनालाइज किया, फीटर का, टर्नर मशीनिस्ट का, लेकिन इस बार जो वैकेंसी है दोस्तों यहाँ पर जो है जो टर्नर मशीनिस्ट है उसमें दोस्तों 213 वैकेंसी है, लेकिन पिछले बार जो वैकेंसी आई थी इनका यहाँ पर अलग अलग था, ठीक है, इसलिए मैंने अलग अलग आपको दिखा दिया, ठीक है। इसके अलावा बात करेंगे, अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आप सभी को पता है पचास क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन तीन मार्क्स का होने वाला है, तो टोटल कितने हो गए डेढ़ सौ, यहाँ पर टोटल मैक्सिमम मार्क्स जो है डेढ़ सौ मार्क्स के यहाँ पर हो गया, ठीक है। एक क्वेश्चन गलत करेंगे एक नंबर यहाँ पर कट जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता है। इसके अलावा अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको एक सौ पंद्रह से एक सौ बीस नंबर आपको रखना है। ओबीसी की बात करें तो एक सौ तेरह से एक सौ अठारह के बीच आपको रखना है। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो एक सौ पाँच से एक सौ दस के बीच रखना है। एससी की बात करें तो सौ से एक सौ पाँच के बीच रखना है। एसटी की बात करें तो निन्यानवे से पंचानवे से सौ के बीच रखना है। और पीडब्ल्यूबीडी की बात करें तो यहाँ पर सत्तर से पचहत्तर के बीच आपको नंबर यहाँ पर रखना होगा। और ये जो नंबर है आपको ज़्यादा ही रखना है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जो है जो जिसका सबसे ज़्यादा नंबर होगा उसी को दोस्तों यहाँ पर मेरिट में काउंट किया जाएगा। तो अच्छा से अच्छा आप पढ़ाई कीजिए, अभी से पढ़ाई करना आपको चालू कर देना है। अगर आप पढ़ाई नहीं कर रहे तो पढ़ाई करना चालू कर दीजिए। आप जो भी यहाँ पर जो भी आपका सिलेबस वगैरह है उसको यहाँ पर और अच्छे से रिवाइज कीजिए। अगर आपको ऑलरेडी सारी चीज़ें पता है तो रिवाइज कीजिए, प्रैक्टिस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लगाइए, ये नंबर आप जरूर अचीव कर पाएंगे और इसमें आपका जरूर सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching. जय।